सबर खर बंदे आज तुझे देखते जो हसते हैं वो कल तुझे देखते रह जाएंगे त्यागते सब खोयशें कुछ अलग करने के लिए राम ने भी भूत कुछ खोया शिडिराम बनने के लिए बेजान चीजों को बन नाम करने के तरीके कितने आसान होते हैं लोग सुनते हैं चुप-चुप कर और कहते हैं कि दिवारों को कान होते हैं महानता कभी ना गिरने में नहीं है बल्कि हर बार गिर कर उठ जाने में है उन पर ध्यान मत दीजिए जो आपकी पीठ पीछे बात करते हैं इसका सीथा अर्थ है कि आप उनसे दो कदम आगे हैं एक समझदार व्यक्तिव है है जो दूसरों के गुणों और विशेष्टाओं को देखता है उनसे सीखता है ना कि दूसरों से तुनना या इर्श्य करता है सबर कर बंदे मुसीबत के दिन भी गुजर जाएंगे बुरे दिनों से लड़ना पड़ता है